नमस्कार सवाल इंग्रागे मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं नाम है अंकित्यागिया और इस वाक्त आप एंडी टीवी के साथ है आज शुरुवात कर रहे हैं हैंटरबाद में एक भीशन आग लगी है उस आग की खबर से आपको जरा रूबरू कराते हैं पैर किया जा रहा था इसी दौरान आग लगी और उसके पास रखे केमिकल ड्रम तक पहुँच गई इसके चलते आग जबर्दस तरीके से भड़की और ये जो आग है तेजगती से उपर की पांच मंजिलों को उसने अपनी चपेट में ले लिया और उसके बाद खबर ये आग लोगों की इसमें मौत हो गई है तीन और लोग बुरी तरह से जुझते हैं जो गायल है इनका अस्पताल में आज चल रहा है जो मौते हुई अभी तक जिन कैजॉल्टी होए नौर लोगों की कैजॉल्टी होए अस्पताल में दो पहुंचने के बाद में वह हुई है दुएं की वज़े से आगर से जलने की वज़े से नहीं हुए क्योंकि यह दुआ निकला दुआ उपर गया नैच्रली तो उपर ज चाने के बाद भी कोशिश करी तो कुछ लोग नीचे आना चाहे जो स्टेर केस पकड़के लेकिन नहीं आपाए उसके वैसे वह जो है उनका दम गुड़ गया सफोकेशन की वज़े से उनकी मौते हुई है तो अभी आख में पूरी तरह काबू पा लिया गया है और यह क्य बजने की कोशिश की कि वहाँ पर अभी क्या हालात है। पहले फ्रसप्टोर में चार जने था तर्जने से तीन जने वड़े लोगते एक जने दो सार शाल के बच्चा था पहले उमलों को उतारे नो उतार ने के वहाँ फिर मैं उत्षा फरसप्टोर में गया उपर गे तो फूई भी नहीं तो फिर सिकन्फूर गया। तेन जैने में एक जैने होस में था रोजने बेवियां वे देव बचान वोड़ा समय तो बहुत टोड़ा गए उसको पहले उटाके लेकर मैं भी अम युरूर तो तो अनुग में उसके बाद मैं जाकर एक गोले तो लोंक का इसी को नहीं चुपा में जाय को था तेरा जने गवर पे रूम दालके ताला दालके अंदर थे उनलोंको बाद पूपर गया फिर उपर गया तो ना स्टेर्केस में दो जने और एक रूम में एक लड़की दो बच्चे नव साल के बच्चे थे उनलोंको भी फॉरान पूरे एलप के साथ पुरे लिच्छे लेके आए मेडम पुरे आप जने बोशे वर थे तेरा जने से बोड़े लिए थे थर्टीक हुआ वा पायर पुरा जो मस्ती वाले थे पता चला पी ने नीचे में नीचे केमिकल का यह अच्छे ने केमिकल में होता है जलती शॉट से पूरा रोट के बाहर एक दस्वाइका था एक पचास तिन तक लोग पिनिकल था और विग्जिन भी कामियार थे लेके नौ लोगों की मौत इस हाथसे में हो गई है इद्रबाद से केमरे पर से नादराजू के साथ मासुदी रेने के वहीं करनाटा के उरुपी में कहीं यहां पर पर भीशन आग कहीं अलाकों से सामने आई है दिपावली पूजा के दौरान मचली पकड़ने वाली साथ नावों में आग लगी है यह हाथसा जो हुआ है वो पोर्ट ओफ नौमाली जो एरिया है वहां पर हुआ है यहां बताया जा रहा है कि यहां पर पटाखों की वज़ है कुछ लोग जखनी जरूर हुए है और उसी को देखते हुए यह तस्वीरे जो है काफी बहावा तस्वीरे जरूर नज़र आ रही है हमारे सायोगी निहाल इस वक्त हमारे साथ जुर रहा है निहाल यह किस तरीके से यह हाथसा हुआ और अभी क्या स्थिती है यहां पर से और दक्षिन में आज एक बड़ी पूजा होती है दिपावली के मौके पर और ये पूजा का ही मौका था तो ऐसा माना जा रहा है कि जो नावें वहां खड़ी थी उनमें बहुत सारे पताखे थे क्योंकि शाम में पताखे चलाने का भी परचलन है यहां पे पूजा के काफी तेजी से फैल गई वहां पर ब्लास्ट होने लगे तो फॉरण कुंदापूर पास में ही है वहां से फाइल प्रिगेट के अधिकारी और गारियां वहां पर पहुंची और उन्होंने तक्रीबंद दो से धाई घंटे लगे जब उन्होंने इस पर काबू पाया लेकि इसमें किसी के भी हताहत होने की या फिर जलने की कोई खबर नहीं है तो वहां पर आठ नामे जल गई साथी साथ दो बाइक जो मचवारों की थी वो भी जल गई कुल मिला करके ऐसा माना जा रहा है एक अनुमान के मताबिक की तक्रीबं आठ से दस करोर रुपय का आर्थिक नुक्तान हुआ है इन मचवारों को लेकिन आठ की जो असली वज़ा है उस पर अधिकारिक तौर पर अभी कोई ब्यान नहीं आया है बहुत बहुत शुक्रिया नेहाल हमारे साथ जुरने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक खतरनाक ट्रेंड की महाल पैदा हो गया इतना खतरनाक है यह पागलपन जिस तरीके का इस वक्त आप देख रहे हैं और एक बड़ा हादसा यहां पर हो सकता था इस दोरान जो लोग हैं वहांपर काफी सारे लोग बहुत परिशान थे अफरात अफरी के महाल में वहां से भागने की कोशिश कर रहे थे पिलाल पुलीस इस मामले की जाज कर रही है ये जो मामला है ये मोहन सिनिमा हॉल है वहाँ पर 9 से 12 बिजे के बीच का शो चल रहा था तबी कुछ दर्शकों ने पठाके वहाँ पर फोड कर आतिश बाजी करके इस तरीके का महौल पैदा कर दिया पुलीस ने इस मामले में एक केस दर्श कर लिया है और इस पर जाज अभी जारी है इस मामले को देखते हुए जो आक्टर सल्मान खान है उन्होंने एक ट्वीट भी किया है और उन्हें कहा है कि मालेगाव के इस घटना को लेका और उन्हें अपनी बात रखी है उन्हें कहा है मैंने टाइगर 3 की स्क्रीनिंग के दौरान थेटर में आतिश बाजी के बारे में सुना है ये बहुत खतरनाक है खुद को और दूसरों को खत्रे में डाले बिना फिल्म का लुफ्ट उठाएं सुरक्षित रहें ऐसा सल्मान खान ने कहा है मेरे सायोगी प्रशान्थ इस वक्त तमाने साथ जुड़ रहे हैं उनके बास लिए चलते हैं प्रशान्थ टाइगर 3 सल्मान खान का जो एक बड़ा फैन क्लब है ये तो उमीद लगाई जा रहे थी कि लोग अलग अलग तरीके से इस पर अपना उत्सा जाहिर करेंगे लेकिन ये एक बहुत खतरनाक मतलब भगवान का शुक्र है कि कोई हादसा नहीं हुआ यहां पर बड़ा बिलकुल भख सही कह रहे हैं कि इस तरह का जो माहौल है य या इस तरह के जो द्रश्य है वो अकसर साथ में देखते हुआ जो बुलते हैं एक दू बार साथ में भी मैंने इस तरह का द्रश्य देखा आए कि फिल्म के दौरान उनके जो फैंस हैं वो पठागे चला रहे हैं लेकिन यहां पर इस सिनमा में माले गाओं में यह इस से पहले भी एक बार हुआ है शहत साथ अक्टूबर के आसपास जब शारुक खान की फिल्म आई थी उस वक्त भी कुछ ऐसा सा हाथसा कुछ होने की रि देख रहे होंगे विजुल्स में भी कि वो पठाके और आग इदर से उदर जा रही है किसी के उबर भी गिर सकती है कोई भी हताहत हो सकता है तो यह बात बिल्कुल सही है डेंजरस और यहीं देखते हो सलमान खान ने भी टूइट किया कि यह डेंजरस है आप फिल्म का मैं आपसे यह बी जाना चाहूंगा कि किस तरीके का अभी जो फिल्म है उसको लेकर कैसा रिस्पॉंस दस्रकों का सामने आ रहा है इस फिल्म को लेकर काफी बड़ी तैयारिया भी थी उमीद भी लोगों को बड़ी थी कि यह टाइगर थी फिल्म एक बार जबर्दस होती थी क्योंकि दिवाली के दिन पूजा के चलते हैं और दिवाली के दिन जितने भी लोग हैं वो बिजी रहते हैं गिफ्ट देने में इधर उधर तो इसलिए दिवाली पे फिल्में जो हैं वो अच्छा नहीं करती थी और जो आकड़े हैं मेरे पास उसके हिसाब से करी साता सलमान खान की स्टार्डम पे और अब आप आगडे देख लीजे कि सलमान खान की जो फिल्म है इसने कलीव करीब पूरे देश में अगर बात करें तो चावालेस दशमलों पचास करोड नेट नेट का मतलम मैं बोलता हूं कि जहां पे एंटरेटेंमेंट टेक्स को हम माइ चावाले दिन का यह रिकॉर्ड एक सलमान खान ने तोड़ा है कि यह जो 41.50 करोड का जो मैं आपको आकड़ा बता रहा हूं यह जवान से भी उपर है विदेश में जो कि जवान ने विदेश में 49.50 करोड कमाया था तो यह उस तरह से विदेश की बात करें तो वहां पे र रिकॉर्ड है क्योंकि सलमान खान की यह पहली ऐसी फिल्म है जिसका जो कलेक्शन है देवन पे वह 44.50 करोड करोड है इससे पहले जो जितनी भी फिल्म उनकी रिलीज हुई है ओपनिंग डे पे ओपनिंग डे का कलेक्शन इतना किसी का नहीं था तो यह दो उन्होंने रिक अच्छा नंबर है फिल्म के लिए जी टीम सी नेताव उन्हें इस हत्या के पीछे सी पीम का हाथ होने का रोप लगाया है साथी साथ आपको यह भी बता दें कि सी पीम ने इन आरोपों को खारिज जरूर किया है टीम सी की आंतरिक कला का इसको नतीजा बताया है हमार साथ हमारे सायोगी सौरब गुपता इस वक्त चुर रहे हैं इस बार जो गटना हुआ है इसमें आज तुभे एक त्रिनमुल कॉंग्रिस के नेता जो लोकल नेता है उनके उपर गोली चलाया गया और उनका मिर्तिव हुआ उसके बाद एक हिंसक मॉब कुछ लोगों की घर जला दी और जिसके उपर उस मॉब का शक था कि इस हिंसा में वो शामिल है उसको भी लिंच कर दिया गया इस मॉब द्वारा और इसके बाद यहां पर पुलीस पहुंची पुलीस आने से पहले कहीं सारे घर जला दिया गया और कुछ लोगों ने यह आरोप भी लगाया है कि जब वहां पे फायर एंजिन जा रहते तब फायर एंजिन को भी रोका गया और यहां पे अब पुलीस का कहना है कि अभी सिती काबू में है और एक आरोपी को उन्होंने हिरासत में लिये है जो इस त्रिनमुल नेता के खून के मामले में उनके लिए एक सस्पेक्ट है और दूसरी बात यह है कि जो सवाल आपने पूचा पश्ची मंगाल में राजनेतिक हिंसा होता रहा है जैसे कि आपने कहा त्रिनमुल का कहना है कि राजनेतिक हिंसा का शिकार जादातर वो खुद बने है और आज भी उनका कहना है कि वो राजनेतिक हिंसा का शिकार बने है और आज उसके बाद यहां पे जो मॉब है मॉब इस हिंसा कटना के बाद लोगों की घर जला दिया दूसरे तरफ CPIM का यह कहना है कि जिन लोगों का घर जलाया गया वो सारे CPIM का समर्सक थे और यह भी एक राजनेतिक हिंजा है तो अब ट्रिनमल नेता को क्यों मारा गया यह राजनेतिक हिंजा है कि नहीं यह तो जाट में पता चलेगा लेकिन उसके बाद जो हुआ उसको लेकर CPIM ने यह आरूप उठाया है कि वो राजनेतिक हिंजा जरूर है और अभी पुलीस वहाँ पे तैनात है और सिती काबू में लाया गया है ऐसा पुलीस का कहना गया है शुक्षिया सौरभ हमारे साथ जुड़ने के लिए क्या छोड़ा सा ब्रेक इस वक्त ले रहे हैं और वापस आके खबरों का सिलसिला NDTV इंडिया पर जारी है बने रहे हैं हमारे साथ उत्रकंड के उत्रकाशी में निर्मारदीन सुरंग का एक हिस्सा गिर गया उत्रकाशी में हाथसा सिलकवारा इलाके में हुआ जहां पर एक टनल बन रहा था हाथसे के वक्त टनल में करीब 40 मजदूर काम कर रहे यह सभी मजदूर अब वहां पर फस गए इनमें से जहारखंड के पंदरा मजदूर है उत्रक्रदेश के आठ उरिसा के पाँच बिहार के चार पश्रमंगाल के तीन उत्राखंड और अस्म के दो-दो मजदूर यहां पर हिमाशल का भी एक मजदूर फसा हुआ है देखिए यहां पर तेजी से जो बचाओ का काम है रेस्क्यू का काम है मलबा हटाने का जो काम है वो तेजी से चल रहा है और यहां पर चुकी कंप्रेसर के माद्यम से उनको खाने के लिए भी जो लोग अंदर है खाते सामागरी भी अंदर भेजी गई है और सभी लोग अभी पूरी तरह से ठीक हैं उनसे लगातार यहां पर बात भी हो रही है इसलिए हम आस्वस्त हैं कि जल्दी से जल्दी यह रेस्क्वी पूरा कर लिया जाएगा और जो भी बिशेसक के हैं उन सभी से बात हो रही है राज्य सरकार और केंदर सरकार लगातार इसको लेकर गंबीर है मानी प्रधान मंत्री जी ने गरह मंत्री जी ने हमारे रेलवे मंत्री जी ने सभी लोगों से बात किये मानी प्रधान मंत्री जी ने तो बहुत बिस्तार से इस सारे घटना करम की जानकारी ली है और उन्होंने हर संभा हमको भरोसा दिया है कि हम हमारी सबकी पहली प्राथमिकता है कि सब को फॉक्स बाम आपकार को ढाएगी जैसे हम मलबा और यहां आ होपर से जैसी माल गशाते है तो मलबा केंटिनुएच आई जा रहा है वो रूख नहीं रहा है तो हम कोशी चेकर रहे हैं जो मलबा ओपर से मेरा है वी हाब सम्मेशीं इंडियार एफके असिस्टिंट कमांडर ने थोड़ देर पहले रैस्क्यू ऑपरेशन के बारे में पूरी जानकारी दी, वो भी आपको सुनाते हैं कल से जो काम हुआ है वो अभी 10 से 15 मीटर और खुदाई हो चुकी है अभी जो हमें खबर मिली है कि अंदर सारे के सारे जो हैं सुरक्षित हैं, उनको हमने खाने के कुछ चिप्स और पानी की वबस्ता उनको दे दी गई है और सब सुरक्षित हैं हमें उम्मीद करते हैं कि आज हम प्रयास करके उनको बार निकलनी पूरी कोशिश करेंगे सिलकेला की टनल में रेस्क्यो ओपरेशन लगातार चल रहा है 24 घंडे से जादा हो चुके 40 मजदूर अंदर फसे हैं लेकिन उन तक ऐसी एक मशीन है अगर उसी तरह का जो पाइप लाइन अगर के एक से आक्सीजन भेजा जा रहा है और एक और चीज दिखाना का जाता हूं जो अंदर फसे 40 मजदूरों के लिए जो एक लाइफ लाइन है वह एक यह पाइप लाइप लाइप लाइन पूरी पाइप लाइन अंदर जहां पर अंदर जहां पर मलबा गिरा यानि यहां से वहां से ही एक अब पानी की पाइपलाइन में आप लोग अक्सिजन भेज रहा है और यह पाइपलाइन में फूट भेज रहा है और जो प्रेशन अधियम से अंदर जा रहा है पर यह पुट है काम से कॉम्याइप स Bengal फाइपलाइन को किसले यूज़ किया था था आफ यल्जोग कुछ कर रहा है पाइले अंदर से कनेक्शन थे अगर हम यह बोले कि लाइफ लाइफ लाइन है उन 40 लोगों के लिए जिसमें उनको ऑक्सिजन और फूड भेजा जा रहा है इसके लावा बहुत सारी ऐसी चीज़े है तो लगबग इस तरीके से ही जो एक अंदर मशीने लगा कर 40 मज़़ूरों को फिलाल बचाने का काम चल रहा है रेस्क्यू ऑप्रेशन अलग चल रहा है और उनको लिए फूड और ऑक्सिजन भी सप्लाई की जा रही है हमारे साथ NHI DSL के डिरेक्टर और CFO अंशुजी मौजूद है मैं एक जी जानना चाहता हों कि यह कितना तफ और किस तरीके से आप इसको देखuję कर रहे हुआ सबसे बड़ा चैलेंज्जिसमें हमें यह मिल रहा है कि हम जितन इसको एक्सेक्षीट करते हैं जिदन बहार निकालते हैं मलब्वा उतना ही गिर जाता है लेकिन कल रात से हमें ये समझ में आ गया है कि करीब 60 मीटर का जो दूरी है उसके अंदर में ये मलबा जमा हुआ है और उसके आगे करीब 2 किलो मीटर के अंदर तक हमारे साथी वहाँ पर है लेकिन सारे सुरक्षित हैं ये भी कल हम रात को जान सकें क्योंकि दो पाइप गई हैं एक पाइप से हम उनको खाना प्रोवाइट करने और दूसरे से ऑक्सिजन और उसी पाइप से क्योंकि बीच बीच में वाकी टॉकी उतना क्लियर नहीं होता है तो हम क्या करते हैं कि उस से हम बात करते हैं और उस पाइप से यह हमको जानकारी मिले कि चालिस के चालिस सुरक्षित अच्छा सर एक जाना चाहरा था यह टरनल यह वाली टरनल साड़े-चार सो किलोमेटर की है इस टरनल में यह कहां पर फसे और कितना मलवा यह थोड़ा पता हैं यह करीब 203 मीटर जो है वहां पर जाके यह चालू हुआ है और करीब 255 मीटर पर जाके मलवा खतम हुआ है तो 203 से 203 किलोमेटर के आसपस मीटर पर जाके हुए था अच्छा यह 2350 के बतारे टरनल आया उसके बाद जो पैच है उसमें जितने भी यह लोग है सुरक्षित है मतले हैं यह सारे अब किस तरीके से आगे यह करवाई की इसमें हम 2-3 चीजे कर रहे हैं पहले तो मलवा आटा के जाने की कोशिश कर रहे हैं दूसरा हम क्या कर रहे हैं एक एक अदमी को निकाला जा सकते उसके लिए हम पाइप ला रहे हैं स्टील की पाइप जिसको हम पुछ करके वहां पर देखे ताकि हम दोनों की तरफ से बचाव किया साथ सके नहीं यह हमारे तरफ से हो रहा क्योंकि उनके पास कोई भी एक्विप्मेंट नहीं है उनके पास सारे इक्विप्मेंट इसी तरफ है सारी मशीन साब देखेंगे ड्रिल मशीन या जितनी भी चीजे सारी इसी तरफ जल्दी वो बाहर निकल पाएंगे उमीद करते हैं हमारी पूरी उमीद है जितने जल्दी हो सके उनको दहार लगे उनके परिवार जनों के साथ उनको उमीद आसे बिल्कुल सभी इसी उमीद पर है और सभी जो एक्सपर्ट्स लोग है वो यहीं इसी बात पर सलाह मशुरा कर रहे कि कैसे उन लोगों को बाहर निकाला जाए अब एक जो नई चीज आई है उसमें स्टील के पाइप डाले जाएंगे और उनके द्वारा एक एक आदमी को बाहर रेस्क्यू किया जाएगा सिल्क्यारा से एंड़ी टीव इंडिया के लिए कि शोरावत सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी दिल्ली के कही लाकों में जिसम कर पठाके बाजी हुई कल दिवाली की रात थी उसमें भी लोगों ने सुप्रीम कोर्ट की आदेश की अवेलना की और ना सिर्फ अपना ध्यान नहीं रखा दिल्ली के और लोगों को भी दूशित हवा अप में सांस देने के लिए मजबूर किया बीती रात 22 जगाहों से पठाकों से आग लगने की खबर भी आई है हाला कि बीते सालों के मुकावले आतिश बाजी थोड़ी कम ज़रूर बताई जा रही है कम आतिश बाजी की वज़ा से दिल्ली की जो आबो हवा है वो अब इसको आप गरीमत के तौर पर सोच सकते हैं कि और भी बुरा हो सकता था आशंका जताई गई थी जैसी वैसा ही हुआ दिवाली की अगरी सुबा प्रदूशन में इजाफा देखा गया लेकिन उस तरीके का नहीं जैसा हमेशा देखा जाता था सुबा सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के आकड़ों के मतावब दिल्ली की जो आउसत AQI है वो 300 के पार है जो की बहुत खराब स्तर पर जो हवा होती है उसमें ये 300 के पार की हवा आती है 300 के उपर जाने पर जो स्तर है वो बहुत खराब शेड़ी में चला जाता है। इससे पहले दिवाली के दिन दिली में 8 साल की सबसे बहतर वायू हवा गुनवक्ता जो है उसका वो देखी गई थी। लेकिन बहुत खराब हब आप आप देखिए कि इससे पहले कितनी बुरी हालात होती थी। आज क्योंकि अभी भी बहुत खराब शेड़ी में है तो इसको हम पहतर मान के चल रहे हैं। पिछले 6 सालों में ये सबसे कम प्रदूशित दिवाली रही हाला कि कल भी जमकर पटाके जलाए गए। बीटे कई सालों से दिवाली में जो दिल्ली NCR का प्रदूशन का स्तर है वो बहुत खराब शेड़ी में रहता था इस बार खराब शेड़ी यानि कि 300 के पास पास रहा है। यानि कि जो AQI है सुभा करीब 330 दर्ज की गई, कल सुभा ये 220 के करीब थी तो उसमें 100 का इजाफा हुआ है पटाके जिलाने के बाद। इस पर विश्च जानकारी हमारे सायोगी परिमल दे रहा है। पिछले साथ सालों में दिवाली के अगली सुभा सबसे बहतर Air Quality Index रहा है जिसको हम AQI कहते हैं और आंकरों पे अगर ध्यान दे तो 2018 से हमारे पास आंकरे हैं और CAQM Commission for Air Quality Management ने माना है कि पिछले साथ सालों में दिवाली के अगली सुभा इस साल 2023 में सबसे बहतर है Air Quality Index के मा अगर तो लांत्मक अध्यन करें पुराने सालों से 2018 से तो ये जरूर है कि हवा की गुनवत्ता पुराने 2018 में जो दर्ज किया गया था 2019, 2020, 2021, 2022 अब 2023 में वो कम से कम पुराने समय से बहतर जरूर है और आकरों पे अगर ध्यान दे तो आपको पताएं कि 2018 में दिवाली की किया गया, 2021 में 422 दर्ज किया गया, 2022 में 303 और 2023 में 300 ये एर कॉलिटी इंडेक्स है और सिर्फ इनहीं आकरों पे नहीं, अगर दिवाली से एक दिन पहले दिवाली की दिन के आकरों की भी अगर बात करें, तो 2018 में दिवाली की एक दिन पहले 338 एर क्वालिटी इंडेक्स था जो दिवाली के दिन 281 हो गया 2019 में दिवाली के एक दिन पहले 287 एर क्वालिटी इंडेक्स था जो दिवाली के दिन 337 दर्ज किया गया था 2020 में दिवाली से एक दिन पहले 349 एर क्वालिटी इंडेक्स था जो दिवाली के दिन 414 दर्ज किया गया था 2021 की बात करें तो 314 दिवाली के एक दिन पहले दिवाली वाली दिन 382 दर्ज किया गया 2022 में दिवाली के एक दिन पहले 269 Air Quality Index था दिवाली वाली दिन 312 दर्ज किया गया 2023 में दिवाली के एक दिन पहले यानि इस साल 220 Air Quality Index था जो दिवाली के दिन 218 दर्ज किया गया और दिवाली के अगली सुबर 300 Air Quality Index पहुँच गया ये तमाम आकरे हैं जो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि दिवाली के दिन अचानक किस तरीके से क्रैकर्स के इस्तेमाल से हवा के गुनवत्ता खराब हो जाती है और इस साल भी यही हुआ है जो दिवाली के दिन Air Quality Index था यानि कल वो 218 दर्ज किया गया था लेकिन अचानक सुबर होते होते ये 300 पहुँच गया यानि करीब 70-80 पॉइंट का जो जाफा हुआ है उसमें एहम योगदान क्रैकर्स करहें बाबजूद पाबंदी के क्रैकर्स आज दिवाली के अगली सुबर लेकिन अभी भी हवा की गुनवत्ता अच्छी नहीं है हवा की गुनवत्ता जीरो से 50 बहुत अच्छी मानी जाती है सटिस्फैक्टरी 50-100 मानी जाती है लेकिन अब भी हम 300 के आसपास हैं तो ये गुनवत्ता खराब जरूरी हुई है जरू के कारक में या पॉलूशन के में इजाफा होता है एर क्वालिटी इंडेक्स में लेकिन दिवाली के अगली सुबह क्रैकस जो मुसीवत बढ़ाती है उस तरफ इशारा इस बार भी है क्रैकस ने मुसीवत बढ़ाई है और करीब 70 पॉइंट का इजाफा दिवाली के दिन जो जहरीली है नई दिली से परिमल कुमार एंडिट्यव इंडिया इस वक्त हमारे साथ कमिशन फोर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट के मिंबर सेकृटरी अरमिन नौ्टियाल हैं सर दिवाली के दिन और दिवाली के अगली सुभर किस तरह की एयर क्वालिटी इंडिक्स रहे नहीं एक यूई रिकॉर्ड किया गया था दिवाली के पहले दिन और वो एफेक्ट हमको दिवाली पे भी देखने को मिला और ये एक रिकॉर्ड के अगर हम माधियम से देखें तो बेस्ट दिवाली डे अगर रहा है तो वो 2023 करा है जिस दिन एक यूई 220 के पे दर्ज हुआ उसके पहले भी करीब करीब उसी स्तर पे था एक यूई कल भी 220 पे दर्ज हुआ हालां कि शाम तक आते आते और आज अगर हम देखें अभी तक उसमें जो एक बातावरन बना और जो थोड़ा बहुत हमको पॉलिशन पॉलिटिंग अक्टिविटीज क्रैकर्स के रूप में देख हैं हाला कि absolute terms में अभी भी poor category में हैं very poor category में हैं हम लेकिन अगर देखें दिवाली दिवाली के दिन और दिवाली के अगले दिन तो इन 3-4 दिनों में जो आवसतन जो एक यूई देखने को मिलती है वो इस साल की अभी तक ही best रही है पिछले 6-7 सालों में best रही है जी पोस् सारे factor होते है, vehicular pollution होता है, biomass burning होती है तो crackers ने कुछ मुसीबत बढ़ाई है क्या जो आंकड़े दिखा रहे है आंकड़े और जो हमारा जो decision support system है जो IMD का हमको support करता है एक modeling के जरिए बताने के लिए कि कि इतना load बढ़ता है तो इसमें निश्चित है कि इसमें पटाकों का ज स्पाइक देखने को मिला है मूलता है पटाकों का ही शाम के वक्त से और एक्दम से यह concentration बढ़ा है वो शाम के समय से बढ़ा है चलि छोटा से एक break ले लेते हैं ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो चुनाईवी राज्यों में किस तरह की सरगर्मी है उसके बारे में आप हबरे देंगे छोटा से ब्रेक लेगे वापस आएंगे दिवाली के अगले दिन ही एक बार फिर से चुनाई मैदान मर्दि गज नेता जो हैं वो उतर गए हैं और दोनों पार्टी कॉंग्रेस और बीजेपी पूरी ताकत इस वक जोगती नजर आ रही है पदामिति नरेंद्र मोदी आज 36 गड़ और मद्यप्रदेश के चुनावी दौरे पर हैं सबसे पहले उन्हें ने 36 गड़ में रैली की और रैली को संबोधत करते हुए कॉंग्रेस पर जम कर निशाना सादा पदानमंतिरी ने महादेव बैटिंग आप गोटाले को लेकर मुख्यमंतिरी बुपेश भगेल पर निशाना सादा और कहा कि वो बताएं कि गोटाले में किसे कितना पैसा मिला है आगे पदानमंतिरी ने ये भी कहा कि कॉंग्रेस मेंने 36 गड़ को सिर्फ लूटा है और वो समझ गई है कि यहाँ पर अब चला चली बेला आ गई है और इस बार जो यही गूँज है कि 3 दिसंबर को भाचपा आएगी और आज मैं जब 36 गड़ में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी तब मुख्य मंत्री के पद के लिए धाई धाई साल का एग्रिमेंट हुआ था अब ऐसी पारड़ी जहां बटवारे के एग्रिमेंट होते है लेकिन पहले ढ़ाई साल में ही मुख्य मंत्री जेने इतना लूटा इतना लूटा इतना लूटा दाई साल में इतना प्रस्टा चार किया है लूट के पैसों का अमबार जमा कर लिया और जब दाई साल पूरे होने पर आए तो तीजोरी दिल्ली वालों के लिए खोल दी खजाना कोल दिया हर एक को खरिट लिया दिल्ली के नेताओं को खरिट लिया और एग्रिमेंट धरह का धरार आए गया और इसका गुस्टा सिरफ पुराने कॉंग्रेस के लोगों में है इतना ही नहीं 36 गड़ का हर नागरिक मानता है कि पार्टी के भीतर इतना बड़ा धोका हो सकता है इतनी बड़ी वादा खिलापी हो सकती है तो जनता के साथ तो हर वादे की वादा खिलापी होना आता है हर वादे को ये जूट करने वाले है